आज बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट anda biryani, जो कि बिल्कुल रेस्टोरेंट ढाबा स्टाइल घर में ही बना करके तैयार करेंगे। कुछ ही पैसों से ये घर में तैयार हो जाएगी, जिसे खाने के लिए हम काफ़ी ज़्यादा मार्केट में पे करते हैं। तो चलिए बनाना कैसे है देख लेते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कामिनी और Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए भाई, बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से।
तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमें लेना है चावल, वो कैसा होना चाहिए ये समझ लेना। बिरयानी बनाने के लिए बिरयानी राइस का ही यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, इंडिया गेट बासमती चावल लिया है, जो कि टेस्ट में बहुत अच्छा होता है और इसका जो साइज़ है वो लंबा हो जाता है। साथ में यहाँ पे अंडों को बॉईल करके छील लेना है। चार बड़े प्याज लिए हैं जिन्हें मैंने इस तरीके से लंबा कट किया है। अब यहाँ पे एक पतीले में सबसे पहले पानी चढ़ा दें और पानी में नमक डालें। नमक यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा डाल देना ताकि जो हमारे चावल हैं ये नमकीन बने। तो अब यहाँ पे कुछ खड़े मसाले, एक चक्रफूल जावित्री, सात आठ काली मिर्च, तीन से चार लौंग, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची और साथ में एक तेज पत्ता ले रही हूँ। यहाँ पे जो चक्रफूल और जावित्री जो है ना वो मेन इंग्रेडिएंट होते हैं, ये दोनों आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वाले जो बिरयानी में डाले जाते हैं। और इन मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा चावल के अंदर। तो यहाँ पे पानी में ही सारे मसाले डाल देना और जब ये पानी में उबलेंगे चावल के साथ में तो इनका फ्लेवर रिलीज़ होगा, जो कि चावल के अंदर एब्जॉर्ब होगा और बहुत ही अच्छी चावल में खुशबू आएगी। तो चावल को पहले अच्छे से दो से तीन बार धो लें। यहाँ पे चावल को भिगोना बिल्कुल नहीं है, सिर्फ हमें यहाँ पे उबालना है। तो चलिए अब हमने चावल डाल दिए हैं और इसे हम चला देंगे एक बार। तो बीच-बीच में इसे चलाते ज़रूर रहना, नहीं तो जो चावल है ना ये तले में लग सकते हैं। पानी आप देख सकते हैं मैंने चावल से डबल क्वांटिटी में लिया है। साथ में इसमें डालेंगे आधा नींबू का जूस। इससे क्या होगा, चावल आपस में चिपकेंगे नहीं, खिले-खिले बनेंगे, बहुत अच्छा इससे फ्लेवर भी आएगा। तो यहाँ पे आधा नींबू ज़रूर ऐड कर देना, बिल्कुल चावल आपस में चिपकेगा नहीं। प्लस इसका जो माड़ है वो भी पानी के साथ ही बह जाएगा, यानी इस पानी को हमें बहा देना है आगे चल के।
तो वो भी चिपचिपापन भी चावल से ख़त्म हो जाएगा नींबू डालने से। अब ये देखिए चावल में उबाल आ रहा है और बस इसे हमें क्या करना है बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहना है, कवर नहीं करना है, सिर्फ हमें पानी में उबालना है। हाई फ्लेम पे कर देना और देख लेना पाँच से छः मिनट में ये उबल जाएगा। जब तक चावल उबल रहे हैं तब तक यहाँ पे जो अंडे हैं ना उन्हें उबाल करके मैंने ठंडा कर लिया है। अब हम इनमें जो है चाकू की हेल्प से इस तरीके से पिक कर लेंगे, यानी इसे गोद लेंगे चाकू की हेल्प से। इससे क्या होगा, मसाला जो है ना इसके अंदर तक जाएगा, फ्लेवरफुल हमारे अंडे जो है जब हम फ्राई करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नमक स्प्रिंकल किया है, साथ में हल्दी का पाउडर और बहुत थोड़ा लाल मिर्च स्प्रिंकल कर दिया है, आप देख सकते हैं। और बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम छोड़ देंगे मैग्नेट होने के लिए। थोड़ी देर अंडों के ऊपर इसे हम नमक, हल्दी और नमक को छोड़ देते हैं। तो ये जो है ना ये अंदर तक अंडों के एब्जॉर्ब होता है और जब फ्राई करेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। अंडा फीका फीका सा अंदर से नहीं लगेगा। कई बार बिरयानी खाते हैं ना तो अंडा अंदर से फीका सा लगता है, वो चीज़ नहीं रहेगी। अंडे को गोद ज़रूर लेना। अब यहाँ पे देखिए हमारा जो चावल है ना ये एकदम लंबा हो गया, ये देखिए। तो यहाँ पे चावल को हमें सिर्फ 90 परसेंट पकाना है, यानी 85 से 90 परसेंट पकाना है, 10 परसेंट कसर रहनी चाहिए, ओवर कुक नहीं करना है। तो देखिए लंबा हो गया चावल, एकदम खिला खिला छट्टा छट्टा बना है। गैस को करते हैं बंद और एक स्टेनर में हम इसे छान लेंगे। छानने से क्या होगा, चावल से बिल्कुल पानी ख़त्म हो जाएगा और चावल भी अलग-अलग हो जाएगा। अब यहाँ पे ले रही हूँ मैं तेल, कोई भी तेल ले लें, साथ में थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ। बटर से बटरी फ्लेवर जो होता है ना बहुत अच्छा लगता है, ना हो तो घी ऐड करें या सिर्फ रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। अब ये जो प्याज हमने काट करके रखा था ना लंबे आकार में, इस प्याज को सबसे पहले हम फ्राई करेंगे और बस इसे हमें हाई फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते हुए फ्राई करना है। चलाते ज़रूर रहना, इसे छोड़ना नहीं, मतलब चलाते हुए ही गोल्डन एंड ब्राउन करना है। और नहीं तो ये क्या होगा ना, नीचे से जल सकता है या फिर एक तरफ से पकेगा एक तरफ से कच्चा रह जाएगा। तो बस कंटिन्यूसली चलाते हुए ये कलर आने तक हमें फ्राई करना है। और जब इतना बढ़िया सुनहरा कलर आ जाए तब इसे हमें करछी से निचोड़ते हुए, जो भी तेल है ना इस तरीके से निचोड़ते हुए प्याज को हमें अलग कर लेना है, यानी निकाल लेना है। तो बस इसी तरीके से सारी प्याज हमें तल लेनी है। ये जो बिरयानी होती है ना इसमें ये बहुत ही अच्छा लगता है ब्राउन प्याज, मतलब डालना ही डालना है, इसी से दम बिरयानी बन करके तैयार होती है।
तो लीजिए प्याज हमने तल करके साइड कर लिया है। अब ये जो अंडे हैं ना, इन्हें हम फटाफट इसी तेल में डाल देंगे और फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना अंडे को फ्राई करने से इनका टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ में देखने में भी काफ़ी अंडे लग काफ़ी अच्छे लगते हैं अंडे। कुछ लोग फ्रेंड्स यहाँ पे अंडों को फ्राई नहीं करते, यानी बिरयानी में ना अंडे फ्राई नहीं खाना पसंद करते हैं। अगर आपको ये पसंद ना हो तो आप स्किप कर देना, नॉर्मल ऐसे ही रख कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हम मार्केट में खाने जाते हैं ना तो इसी तरीके से वो लोग बनाते हैं। बहुत टेस्टी जो है anda biryani बन करके तैयार होती है। तो चलिए अब देखिए अंडों में इस तरीके से गोल्डन कलर आ जाना चाहिए और हमने इन्हें गोदा है ना तो इसके अंदर तक ये अच्छे से फ्राई हुआ है। और जो हमने इसमें हल्दी, नमक और मिर्च डाली थी वो भी इनके ऊपर अच्छे से कोटेड है, जिससे ये अंडे फीके फीके से बिल्कुल नहीं लगेंगे। चलिए अब यहाँ पे फटाफट से हमने अंडों को भी फ्राई कर लिया है। सबसे पहले जीरा डाल देंगे और इसके बाद एक तेज पत्ता, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ में यहाँ पे मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे अदरक और लहसुन दोनों को कूट करके फ्रेश डाल सकते हैं, जो भी आपके पास हो आप ऐड कर देना, बहुत अच्छा लगता है। फ्लेवर ज़रूर डालना, इसे स्किप मत करना। चलिए अब यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च, इसमें मैंने चीरा लगा दिया है, नहीं तो ये फट सकती हैं। तो यहाँ पे साबुत हरी मिर्च ज़रूर ऐड करना, खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। अब यहाँ पे जो हमने प्याज फ्राई करके निकाला था ना, तो थोड़ा सा प्याज हम ऐड कर देंगे यहाँ पे इस स्टेज पे और इन सभी को अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे। तो यहाँ पे अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च बढ़िया से भुननी चाहिए और अच्छे से हम इन्हें भून भी रहे हैं। प्याज वैसे ही पहले से भुना हुआ है तो अभी प्याज को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब यहाँ पे हम दो टमाटर ले रही हूँ जिसकी मैंने प्यूरी बना ली है। तो टमाटर की यहाँ पे प्यूरी बना लेना और प्यूरी को ही यहाँ पे ऐड करना है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हम कंटिन्यूसली चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो टमाटर यहाँ पे काट के मत डालना, ज़्यादा हो तो आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं, लेकिन जो है खड़े टमाटर मत डालना। अब यहाँ पे डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, साथ में एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। मसाले यहाँ पे बहुत ही सिंपल से डालने हैं, ज़्यादा मत डालना वरना जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले थे ना उनका फ्लेवर दब जाएगा। तो बस थोड़े थोड़े ही मसाले डालना और थोड़ा सा यहाँ पे आधा चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड किया है। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब यहाँ पे हम नमक डालेंगे। तो नमक हमने पहले उबालते समय चावल में डाला है, तो उसी को देखते हुए ही हमें यहाँ पे नमक ऐड करना है और साथ में अंडे में भी हमने नमक थोड़ा सा ऐड किया था। तो चलिए सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे और बढ़िया से भूनेंगे। और जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा, ये देखिए तेल अलग मतलब तेल छोड़ देगा मसाला, तेल अलग हो जाएगा मसाले से और बहुत ही भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी। तब यहाँ पे हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच दही। तो दही जो होता है ना, ये डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है बिरयानी का और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दही डालने के बाद हमें इसे छोड़ना नहीं है, एक दो सेकंड कंटिन्यूसली चलाते रहना है, वरना दही फट सकता है। तो बस इस तरीके से हमें चला लेना है। दही डालने से फ्लेवर या वाकई में जो बिरयानी होती है ना, उसका बहुत अमेजिंग आता है। तो चलिए अब यहाँ पे हम इसमें फटाफट से फ्राई किए हुए अंडे ऐड करेंगे और अंडे को भी बढ़िया से ग्रेवी से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो ग्रेवी है ना, ये बहुत अच्छे से चावल को एब्जॉर्ब करेगी, खाने में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ पे क्या डालेंगे, फटाफट से पुदीना के पत्ते और साथ में हरी धनिया के पत्ते मैं ऐड कर रही हूँ। पुदीना बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिरयानी में फ्लेवर देने के लिए, बहुत अच्छा होता है। अब यहाँ पे तली हुई प्याज डाल देंगे। चलिए अब यहाँ पे फटाफट से हम डालेंगे चावल। तो ये देखिए हमारे चावल एकदम खिले खिले हो गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं। फटाफट से हम इसे ऐड करेंगे। और फ्रेंड्स, जब हमने इन्हें चलनी में छाना था ना, तो जो भी हमने इसमें खड़े मसाले डाले थे ना, वो इसी चावल के अंदर मिक्स है, यानी कि कुछ भी हमने फेंका नहीं, सिर्फ पानी नीचे हो गया, चावल और खड़े मसाले वैसे ही चावल के अंदर बने हुए हैं। तो इस स्टेज पे भी जब वो पकेंगे ना, तो उनसे काफ़ी फ्लेवर रिलीज होगा। चावल डालने के बाद फटाफट से तली हुई प्याज ऊपर से डालेंगे, साथ में दोबारा से पुदीना के पत्ते, हरी धनिया की पत्ती डालेंगे और इसका कलर काफ़ी अच्छा है, उसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डालूंगी। सिर्फ ऐसे नहीं डालना है, एक डायरेक्शन में डाल देना बस। अगर आप इस तरीके से गोल कटोरी घुमाते हुए डालेंगे तो पूरे चावल ऑरेंज हो जाएंगे। इससे क्या होगा, एक डायरेक्शन में डालने से टच नहीं करेंगे तो कुछ कुछ चावल ऑरेंज हो जाएंगे, जो कि देखने में बिल्कुल मार्केट स्टाइल जो है दिखाई देंगे। अब यहाँ पे कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पे 10 मिनट हमें इसे दम करना है, तभी तो बनेगी दम बिरयानी। और 10 मिनट बाद हम फटाफट से गैस को बंद कर देंगे और अभी हम इसे नहीं खोलेंगे और 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट बिल्कुल लो सिम कर देना गैस को और ज़रूर दम करके फिर 10 मिनट के लिए छोड़ देना। इसके बाद हम इसे खोलेंगे। तो लीजिए हमारी बिरयानी ऑलमोस्ट है तैयार और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है, देख सकते हैं आप। और ये देखिए, ये देखिए, वाओ, नीचे से जो हमने मसाला बनाया था ना, उसका येलो कलर है, साथ में ऑरेंज जो कलर है ना, यहाँ पे पॉइंट पे हमने डाला है। जब हम उसे चलाएंगे ना तो ऑरेंज कलर निकलेगा। तो येलो, वाइट और ऑरेंज का जो कॉम्बिनेशन आता है ना, बहुत अमेजिंग लगता है। तो लीजिए भाई, हमारी बिरयानी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार है। एक एक चावल अलग अलग और खाने में बहुत ही फ्लेवरफुल है। ये देखिए ऑरेंज कलर अब निकला ना, तो बस इसी तरीके से आप भी इस बिरयानी को घर में बना सकते हैं। जब भी आपके घर में कोई प्रोग्राम हो, छोटा मोटा फंक्शन हो, तो इस तरीके से होटल ढाबू स्टाइल आप बिरयानी इस तरीके से बनाइए। आप यहाँ पे अंडा बिरयानी की जगह सोयाबीन बिरयानी, veg biryani या नॉन veg biryani भी बनाइए, इसी मेथड से बनाइए, खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए इसी तरीके से हम इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। और लीजिए हमने इसकी कर ली है प्लेटिंग। देखिए बहुत सुंदर ये दिखाई दे रहे हैं, लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल। कौन कहेगा कि हमने, ये देखिए अंडा आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे जो है दिखाई दे रहे हैं। तो फ्राई करने से क्या होता है, टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ में लुकिंग भी बहुत अच्छी आ जाती है। बस ऊपर से थोड़ा सा तला हुआ प्याज मैं गार्निश कर रही हूँ, थोड़ा सा मैंने बचा लिया था ताकि जो इसकी लुकिंग है ना ये बिल्कुल ढाबे और मार्केट स्टाइल आए। और साथ में इसके ऊपर डाल देंगे हरा धनिया ताकि देखने में ये और भी ज़्यादा बढ़िया दिखाई दे। क्योंकि जब हम मार्केट में जाते हैं ना खाने के लिए तो आधा हमारा पेट तो देख करके ही भर जाता है, क्योंकि लुकिंग बहुत मैटर करती है। कोई भी चीज़ जब हम खाते हैं ना तो देखने में अगर सुंदर है तो खाने का मन हो ही जाता है। तो बस फ्रेंड्स, I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा और ये सिंपल सी बिरयानी की रेसिपी आपको पसंद आ रही होगी। देखने में जितनी सिंपल है, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है, एकदम मज़ेदार, फ्लेवरफुल। और हमने इसे दम करके बनाया तो और भी दमदार ये बन करके तैयार हुई है। और उम्मीद करती हूँ अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलें। और मुझे सपोर्ट करने के लिए आपको पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है, शेयर ज़रूर करना, क्योंकि ये इतनी टेस्टी बिरयानी है ना, जिसे भी आप बना करके खिला देंगे ना, गारंटी से कहती हूँ पूछेगा नहीं, आपसे लिखवा के ले जाएगा कि आपने इसे बनाया कैसे है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो ये बिरयानी घर में बनाना तो बनता है, कोई भी दावत हो, फंक्शन हो, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करना आपको कैसी लगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, बाय।